जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सितंबर माह 2021 के चौथे सप्ताह के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए 22 सितंबर से 28 सितंबर तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के योग बनेंगे और इन योगों का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, आपके किस भाव में बैठेगा, किन किन क्षेत्रों पर अपना प्रभाव डालेगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। सिंह राशि की बात कर रहे हैं हम 22 सितंबर से 28 सितंबर तक, और ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा इन सात दिनों में मीन राशि से गोचर करते हुए वृषभ राशि तक जाएंगे। इस तरह से तीन राशियों में गोचर करेंगे और इन तीन भावों में ही आपकी जो दिनचर्या है उसमें परिवर्तन मिलेंगे। यानी मीन राशि में होंगे, मेष राशि में होंगे और वृषभ राशि में होंगे। इसी के अनुसार आपकी दिनचर्या में परिवर्तन होंगे। इसके अलावा बुध का राशि परिवर्तन होगा। बुध शुक्र के साथ युति करेंगे। बुध और शुक्र एक राशि में होंगे, तुला राशि में, जो कि शुक्र की राशि है। शनि और गुरु एक राशि में होंगे, शनि की राशि मकर राशि में। बुध मंगल और सूर्य एक राशि में होंगे, बुध की राशि में। इस तरह से एक एक जो कुंडली का भाव है उसमें दो दो ग्रह एक साथ बैठे हुए हैं। तो किस तरह से ये परिवर्तन अब आपको देखने को मिलेंगे। सप्ताह की शुरुआत सुर और तान के साथ होने वाली है, यानी मीठी भाषा, मीठी वाणी जो आपके आकर्षण में विस्तार करेगी, सम्मान बढ़ेगा आपका। सहयोगियों से कुछ मन मुटाव अगर हो गया था तो उनसे आप अपने मन मुटावों को दूर कर सकते हैं। इस सप्ताह की शुरुआत आपके लिए अच्छी दिखाई दे रही है, तो इसका पूर्ण फायदा आप ज़रूर उठाएं। देखिए, शुरुआत में ही विदेशों से अच्छा समाचार मिलने के योग हैं। शुभ परिणामों की प्राप्ति मुमकिन है। कोई शुभ कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है, कोई मांगलिक कार्यक्रम घर परिवार में हो सकता है, जिससे आपके घर परिवार का माहौल बड़ा सुधर जाएगा। कारोबार की अगर किसी टेंशन आप में, किसी टेंशन में आप थे तो आप देखेंगे कि आपकी मीठी वाणी यहाँ बड़ी कारगर साबित होगी। आपके द्वितीय भाव में सूर्य हैं, राशि के स्वामी, आपके द्वितीय भाव में मंगल भी हैं। आपकी मीठी वाणी से काम बनेंगे, उग्र वाणी हुई तो काम बिगड़ जाएंगे। इसलिए अपनी बस वाणी पर आपको कंट्रोल करना है, तो दूसरा भाव वाणी का भाव भी होता है। और इस सप्ताह में यहाँ से बुध निकल जाएंगे तो मंगल का प्रभाव रहेगा। इसीलिए बस उग्र वचनों से बने। जहाँ उग्र वचन आप इस्तेमाल करते हैं वहाँ आपके लिए मुसीबतें बिल्कुल आ जाएंगी।
किसी बुजुर्ग के अनुभव से आनंद का लाभ मिलने वाला है और किसी करीबी का, किसी करीबी से आपको कुछ बातें ऐसी पता चल सकती हैं जो जीवन में बड़ी कामयाबी भरी होंगी। कुछ भावुक रहेंगे, भावनाओं के आवेग पर काबू रखना होगा। कोई पुराना मामला सुलझता हुआ दिखाई दे रहा है, इसीलिए इस सप्ताह की शुरुआत आपके लिए बड़ी अच्छी हो रही है सिंह राशि के लोगों के लिए। अगर आप अपनी भावनाओं को दूसरों के सामने आप प्रदर्शित करना चाहते हैं तो अभी रुकें। सप्ताह की शुरुआत में लगभग दो दिन तक तो आप बिल्कुल भी किसी के सामने अपनी कुछ बातें शेयर बिल्कुल ना करें। इस सप्ताह में सूर्य और मंगल दोनों एक ही राशि में द्वितीय भाव में रहेंगे। बुध यहाँ से गोचर कर जाएंगे, जिससे आप जो फैसले लेने वाले होंगे उनमें थोड़ी सी कमी देखी जा सकती है, उनमें थोड़ा विलंब हो सकता है। तो विलंब होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं हो पाएगा, लेकिन धन प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा है। चंद्रमा की दृष्टि का द्वितीय भाव पर पड़ने से अचानक से घर परिवार से जुड़ी कोई जिम्मेदारी आप पर आ सकती है। इसके अलावा आप खुद को बड़ा नियंत्रण में रखेंगे और नियंत्रण में रखना अच्छा रहेगा। जो इस राशि के व्यापारी हैं उनको इस सप्ताह में कार्यक्षेत्र से संबंधित किसी अनचाही यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है। तो अनचाही यात्रा है, जरूर जाएं, बस मन को थोड़ा सा व्यथित ना करें, मन को सही से रखें ताकि आप उस यात्रा का लाभ उठा सकें, आनंद उठा सकें। अब ये जो हफ्ता है, सूर्य का अपनी मित्र की राशि कन्या में गोचर है, जो उन छात्रों के लिए बड़ा सकारात्मक रहेगा जो सरकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे थे। इस दौरान भाग्य का साथ देगा आपका, मेहनत के साथ साथ। मेहनत तो करें ही करें, कहते हैं भाग्य भी तभी सपोर्ट करता है जब आप मेहनत करते हैं, वही होगा। हर क्षेत्र में आपको भरपूर सफलता देखने को मिलेगी। विद्यार्थियों के लिए ये सप्ताह बहुत ही अनुकूल होने वाला है। अब यहाँ आपकी अगर हम देखें आपका पारिवारिक जीवन, आपके जो दाम्पत्य जीवन है उसके बारे में भी देखा जाए तो आनंद में रहेगा पारिवारिक जीवन। इस सप्ताह में आप एक भरपूर आनंदमय पारिवारिक समय का आनंद लेंगे। परिवार के साथ, रिश्तेदारों के साथ बड़ी ही शानदार समय बिताएंगे, सकारात्मक होंगे, संतुष्ट होंगे। और ये इस सप्ताह के अंत में एक आश्चर्यजनक आश्चर्य आपका इंतजार करेगा। कुछ रोमांचक समाचारों के लिए तैयार रहना है। आपके पेशेवर जीवन से संबंधित भी ये चीज़ें हो सकती हैं जो आपके जीवन में आनंदमय बनाने के लिए बहुत ही मधुर समय हो सकता है। इस सप्ताह में सिंह राशि वाले लोगों के लिए आपने जो काम किए हैं, समाज से आप जुड़े हैं, संस्था से आप जुड़े हैं, वहाँ आपके नाम और प्रसिद्धि को बढ़ावा मिल सकता है, जिससे आपके अनेक नेक कामों की अनुकरणीय छवि हमेशा लोगों के दिमाग में केंद्रित हो जाएगी, अंकित हो जाएगी।
आप कुछ ज़रूरतमंद लोगों की सहायता भी कर सकते हैं और एक नया करियर अगर शुरू करना चाहते हैं तब उस करियर की शुरुआत के लिए अच्छा है। कहते हैं श्राद्ध में नए कार्य नहीं किए जाते हैं, लेकिन अगर आपको जॉब की कॉल आ जाए तो आप बिल्कुल जाएंगे। तो कुछ चीज़ें हैं जिन्हें हम नहीं रोक सकते, कुछ चीज़ें हैं जिन पर हमारा कंट्रोल नहीं होता, वही चीज़ें आपके लिए इस समय खुशी देने वाली होंगी, वही चीज़ें इस समय आपके लिए खुशी की लहर लेकर आने वाली होंगी। सप्ताह के अंत में जीवन साथी की सेहत का ध्यान रखें, उनको सेहत संबंधी कुछ परेशानी हो सकती है, लेकिन पारिवारिक जीवन की दृष्टि से ये समय बहुत अनुकूल रहेगा। कार्यक्षेत्र में जो बीच में आपके रुकावटें आई थी उनमें अब कामयाबी मिलेगी, वो कार्यक्षेत्र में आपके लिए अब तेज गति देखने को मिलेगी। महत्वपूर्ण कार्यों में सफलता मिलने का योग है, आपका सम्मान बना रहेगा। नकारात्मक परिस्थितियां होंगी उनमें भी आप खुद को विजेता सा एहसास कराएंगे, ऐसी स्थितियां बनेंगी। आत्मबल आपके अंदर विकसित होगा। शुक्र और बुध, देखिए बुध क्या है, प्रेम के, बुद्धि के, शिक्षा के कारक ग्रह हैं, और शुक्र क्या है, भौतिक सुख के और प्रेम के कारक ग्रह भी हैं। दोनों एक ही राशि में, तुला राशि में बैठे हुए हैं, यानी आपके तीसरे भाव में बैठे हुए हैं। तो ये सप्ताह विवाह योग्य लोगों के लिए बहुत अच्छा है। जो विवाह योग्य युवक हैं, युवतियां हैं, उनके रिश्ते की बात बन सकती है इस समय, उनके रिश्ते इस समय आ सकते हैं। वैवाहिक रिश्तों की दृष्टि से ये सप्ताह अत्यंत शुभ होगा। किसी के सामने प्रेम प्रस्ताव रखने की सोच रहे थे तो बात बन जाएगी, निश्चित रूप से प्रपोज कर डालें। कोई गलतफहमी प्रेम संबंध में हो गई थी तो वो नाराजगी भी दूर हो जाएगी। कोशिश तो करें, कोशिश करने से ही हमेशा आगे बढ़त मिलती है, इसलिए कोशिश ज़रूर करें। दाम्पत्य जीवन में भी मधुरता बनी रहेगी। अब उपाय की बात करते हैं। ये श्राद्ध पक्ष चल रहे हैं, पितृपक्ष चल रहे हैं। अगर आपके पितरों का इस सप्ताह के अंतराल में तिथि में जो तिथियां होती हैं पितरों की, उनमें अगर श्राद्ध है तो ज़रूर करें, उनका आशीर्वाद ज़रूर प्राप्त करें, उनको प्रसन्न ज़रूर करें। और साथ ही पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के एक तेल का दीपक ज़रूर जलाएं शनिवार के दिन, और शनि मंत्र का जप करें, ओम शन शनिश्चराय नमः। निश्चित रूप से आपके लिए हर कार्य बनेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।